दोस्तो इस वीडियो में हम समझेंगे योनो SBI एप में बैलेंस को चेक करने के लिए बायोमेट्रिक को किस परकार से इनेबल करें सबसे पहले योनो SBI एप को उपन करें उसके बाद विव बैलेंस पे जाएं यहाँ पे सबसे पहले अपने मोबाइल फॉन में M-PIN को डालें M-PIN जो आपका 6 डिजिट का होता है जैसे M-PIN डालेंगे इस परकार आपके सामने स्क्रीन आएगी यहाँ पे आपको नीचे सेटप पे जाना है सेटप पे जैसे क्लिक करेंगे फिर से M-PIN मांगेगा यहाँ फिर से आपको अपनी M-PIN जो है उसको इंसर्ट करना है M-PIN इंसर्ट करने के बाद इस परकार के यहाँ पे ऑप्शन साएंगे यहाँ पे सेट बायोमेट्रिक पे जाएं इसके बाद I agree to the terms and conditions यहाँ पे आपको जाना है इसके बाद बायोमेट्रिक को enable उपर से करेंगे उससे पहले हम डिरेक्ली देख लेते हैं बिना enable के क्या दिखाता है On Disabling Biometric You will not be able to use the Biometric यहाँ पे आप लोग ओके कर दें Next पे जाएं तो बिना Biometric के भी आप लोग यह option को open कर सकते हैं हमें Biometric के लिए जाना है तो उपर इस प्रकार से क्लिक करना होगा क्लिक करने के बाद OK पे जाएं जैसे ही आप यहाँ पे ओके पे जाएंगे आप लोग उसको चेक कर लें देख लें और इसके बाद OK को insert करें मैं डिरेक्ली यहाँ पे पेस्ट करने वाला हूँ पेस्ट करने के बाद submit पे क्लिक कर दें इस प्रकार आप जैसे ही submit पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से submit होगा और successful का आपके सामने screen पे वो message आएगा तो इस प्रकार से बहुत ही simple तरीके से directly Yono SBI app में balance को check करने के लिए आप अपनी biometric को biometric means अपनी finger को यहाँ पे biometric को enable करके finger से sense कर सकते हैं यह देखे screen पे आच चुका है touch ID जो है वो आपकी हो चुकी है यहाँ पे आपका वो balance show कर देगा यहाँ पे क्लिक कर देगा दुबारा से मैं इसको देखी check करके बता तो इस प्रकार उंगली को sense करें उसका बहुत ही simple सा यह procedure है यहाँ से यह देखे दोस्तों दुबारा से ओपन हो जाता है यहाँ इसके बाद मैं यहाँ पे उंगली को sense करने वाला view balance पे क्लिक करें यह देखी आचुका आपके सामने biometrics sign on और नीचे उंगली से enable करें यह procedure है simple सा